असलाम अलेकुम विवर्स आज हम पेसे वाइस का हकिकी जिन्दगी में इस्तिमाल के बारे में बताएंगे आपको कि किस तरह पेसे वाइस हम इस्तिमाल करते और इसकी जरूरत क्या है इंग्लिश लेंग्विज में एट्स टेक अलुक अट दा बोर्ट पेसे वाइस एन रियल यूज पेसे वाइस इन वेच दे सब्जिक इस अनिम्पोर्टेंड और यहां पर कुछ सेंटेंस ऐसे हैं जहां पर लफज बाई की ज़ुरत आम तोर पे नहीं होती है तो आएए देखते हैं पीपल स्पीक इंग्लिश अक्रोस टा ग्लोब तो विल्मी कनवर्ट इस तो पेसे वाइस एट बिकम्स लाइक देस इंग्लिश एस पोकन अक्रोस टा ग्लोब यहां पर बाई पीपल की ज़रुरत नहीं होती अब हमरे पस दूसरा सेंटेंस है बनाता तो इसको हम कनवर्ट करने के लिए इस तरह कुछ यू लिकिंगे के दिस हाउस वास देस हाउस वास बैल्ट एंड नाइंटीन सिक्स्टी वन इस तरह एक और सेंटेंस है समबडी स्टोल अलट अफ मनी इन राबरी तो इसमें समबडी को जब हम इसको पेसे वाइस म समबडी के लगानी की जुरूरत नहीं है तो इसको हम पिस वास में इस तरह तदीर कर सकते हैं राबरी एक और सेंटेंस है we prohibit smoking, we prohibit smoking, so the passive of this will be smoking is prohibited. अब यहाँ पर by us की जौरत बिलकुल नहीं, इसका मतलब है, सिगर्ट नूशी ममनू है, सिगर्ट नूशी मना है, एक और सिंटेंज है, how people pronounce this word, so जब हम इसको पेसु में चेंज करते हैं, यह इस तरह के जूम्ले होते हैं, यह पेसु में इस्तिमाल होते हैं, यह एक्टियो में इस्तिमाल नहीं होते हैं, so we say, how this word is pronounced, और इसका मतलब है, लफज का तलफ़ुज किस तरह किया जाता है, एक और सिंटेंज है, people make cheese from milk, तो यह पर people को अगर हम इस सिंटेंस से हटाएं पेसे हुए इसमें, तो इसकी meaning पर किसी किसम का फरक नहीं पड़ता, जिस तरह कि cheese is made from milk, पनीर दूद से बनाया जाता है, पनीर दूद से बनाया जाता है, next sentence is, they invited you to the wedding, तो इसका हम पेस्फू करेंगे, you were invited to the wedding, अब इसमें, by them की जरुरत नहीं है, इस तरह कि last sentence है हमारे पास, they cancelled all flights because of fog, तो इसमें हम इसको हम तरह से में जब चेंज करते हैं, तो इसमें भी by them की जरुरत नहीं पड़ती जिस तरह कि all the flights and the flights were cancelled because of fog, तो यह पर भी by people की जरुरत नहीं है, यानि all the flights were cancelled because of fog, यानि fog की होजासे, तुंद की होजासे सारे परवाजे मनसूख कर दिये गए, अब यहाँ पर कुछ इस तरह sentences हैं, जो यकसर active में इस्तिमाल नहीं होते, यह सिर्फ और सिर्फ passive OS में हम इस तरह sentences इस्तिमाल करते हैं, तो मेरा मतलब है कि आप लोगों को यह बात वाजिफ हो जाए, कि अंग्रीजी जुबान में कुछ sentences और इस तरह बहुत सारे जुबान में कुछ sentences ऐसे होते हैं, जो कि या तो passive OS में सिर्फ इस्तिमाल होते हैं, या तो active OS में इस्तिमाल होते हैं, तो उन्हें से चन्द सेंटेंस यह हैं, फर एक्जम्पल अगर कोई आप से पूला कि गलास किस तरह बनाए जाता है, तो इस का इंग्लिश हम इस तरह बनाएंगे, एक और सेंटेंस हैं, How mountains are farmed? के पहाड़े किस तरह बनती हैं? पहाड़े किस तरह बनती है? How mountains are farmed? अब अगर हम इसको active में convert करने की कुशिश करते हैं, तो इसके माने जो हैं वो गलत होंगे. When was antibiotic discovered? When was antibiotic को कब दर्यास किया गया? तो अब अगर हम इसको भी active में convert करना चाहते हैं, तो इसका मिलिंग गलत होगा. And the last one is, What is silver used for? यानि चांदी किस चीज के लिए इस्किमाल किया जाता है? I think this is subscription for today. And for more such informative videos, please subscribe this channel. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.